जन्पद में सुभा सुभा एक दिल तहला देने वाला हापसा सामने आ है एक साथ होई तीन मौतों से गाउं कहीं नहीं बलकी पूरा शुद्र तहल उठाए संदिक दे प्रस्तितियों में एक ही घर में पीता पोद्र और कोद्री की मौतों गई खटना की जनकारी लगते ही गाउं में संसरी फैल गई ग्रामलों के मताबिक फांसी के फंदे पर पीता का शौल डग रहा था वही जमीन पर बेटे आ और बेटी का शौपड़ा हुआ पाया गया खटना के बाद तमाम संख्या में लोग घटना स्थल पर पहुँच गए खटना की जनकारी लगते ही भारे पुलिस बल गाउं पहुच गया फिलाल घटना को लेकर फरिवार की अन्य लोग कुछ भी पताने कोशे इंकार कर रहे हैं बता दे कि दिवरिया थानाजशितर के अंदरगत आने वाले रंभा रंभोजा गाउं के रहने वाले बालकराम गाउं से तूर खेत में अपना घर बना कर रहते थे बदवार शुब बालकराम का शुब अपने ही घर में फांसे के फंदे पर लटकता मिला है तो वहीं उनके 11 बरसी बेटी निहाल और 15 बरसी बेटी सालिने का शुब जमीर पर पड़ा हुआ था बालकराम का दूसरा बेटा प्रभात अबुदवार शुब कर उठा तो उसी पूरे मामले की जैनकारी लगी तीनों के शुब देख उसके वोस्ट उड़ गए इसके बाद उसने परिवार के अन्य लोगों को पूरे मामले की सोच ना दी काटना की जैनकारी लगने के बाद तमाम सिंखें में गत्णा तल पर पहुँच गए काटना की जैनकारी लगते ही भारी पुलिस को काटना तल पर पहुँच गया उदर सूचना पर अपर पुलस सहिदीग चेक पैवितरे म allowance पाथी पुलिस बलो फॉर्ण सेक्टिम के साथ गटना तल पर पहुंच कर जाच परताल में जुट गए जो बॉड़ी अभी गर पे मिली है उसको शूचना पुलिस को मिलते हैं तुरंत हम लोग सब पहुंच गए फील यूनिट के साथ यह पता चल रहा है कि जो बॉड़ी मिली है बालक राम फासी में लटकतावा मिला है और दो बच्चे उनके शालिनी अब निहाल जो है तकत पे मृत्यवस्ता भी मिले हैं उस गर में उनके साथ एक और बच्चा भी सो रहा था प्रबात नाम के रड़का लगुत 14 वर्ष के बच्चा है वो भी सो रहा था सुबह उटके जैसे उसने देखा उनके बाई और उनके बहन जो है तकत पे मृत्यवस्ता में लेटे हुए हैं और उसने तत्काल करके अंदर की कुंडी कोल के बाहर निकला और अपने चाचा को इंफाउम किया वापस लोटके देखा तो एक और कमरा है उसमें उनके पिता भी फासी में लटकते हुए मिले हैं फील यूनिट बुला के सारे सबूत इकेटे किये हैं और इनको पोस्माट करना में जुटे में परिवार वालों से वार्था करना पर यह परिवार वालों का कहना है पिता बालक राम एवं उनके जो बेटी शालिमी यह बूट की और बूट पृत की समंद्ध में कुछ इन्होंने अपने शिकायत बताया है एक साल पहले तक किपले किसी आश्रम में जाते थे और इनके उपर जो है पूताने का परिवार वालों का कहना है इस सम्मन में भी जांच किया जा रहा है पीम के बाद मुर्टी की कारण पुष्ट हो रहा है